दोस्तों, हाल ही में Xiaomi ने अपना Redmi 9 Prime smartphone launch कर दिया India में और ये दस हज़ार रुपये का आपको मिल जाता है। लेकिन ये जो सेगमेंट है ना दस हज़ार के नीचे, वहाँ पे लोग काफ़ी प्राइस सेंसिटिव हो जाते हैं और हज़ार रुपये भी उनके लिए एक बहुत बड़ा फैक्टर बन जाता है। इसलिए आज Xiaomi ने अपना Redmi 9 smartphone launch किया है आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में और ये स्मार्टफोन अभी तक तो हमारे पास नहीं आया है, जल्द ही आने वाला है, तो उसके लिए आप सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपको Redmi 9 के ऊपर और वीडियोस देखने हैं तो। लेकिन इस वीडियो में हम आपको अपना ओपिनियन देने वाले हैं और आपको बताएंगे क्या आपको 9000 के बजट में Redmi 9 को कंसिडर करना चाहिए या नहीं। लेकिन उसके पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल वाला सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबा दीजिए और उसके बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए। मेरा नाम है सुमुख और आप देख रहे हैं techpp डॉट कॉम का एक नया वीडियो। और चलिए इस वीडियो में आपको बताते हैं Redmi 9 के बारे में। सबसे पहले बात करें अगर लुक्स और डिज़ाइन के बारे में, तो यहाँ पे हमें पॉलीकार्बोनेट का बैक मिल जाता है जो इस प्राइस पॉइंट के लिए ठीक है। एक रिज्ड पैटर्न है जो बैक पैनल पे है और ये ऑरेंज कलर वेरिएंट जो है वो हमें काफ़ी अच्छा लगा है। पी टू नैनो कोटिंग मिल जाता है हमें हर एक Redmi फ़ोन या फिर Xiaomi फ़ोन की तरह। Three point five M M headphone jack भी दिया गया है और ये U S B C port से चार्ज होता है जो एक अच्छी बात है। ट्रिपल स्लॉट हमें देखने को मिल जाते हैं और फिंगरप्रिंट स्कैनर भी दिया गया है, again which is a good thing. सामने की तरफ जो डिस्प्ले है वो एक एच डी पैनल है, 6.53 इंचेस का I P S L C D display है, डॉट नॉच के साथ आता है फ्रंट कैमरा के लिए, जो अगेन ये प्राइस पॉइंट के हिसाब से काफ़ी ठीक ठाक मिल जाता है। Most other brands are also offering similar displays at this price. Performance की बात करें तो यहाँ पे हमें MediaTek का Helio G thirty five chipset मिल जाता है जो टेक्निकली पी थर्टी फाइव ही है, ज़्यादा क्लॉक स्पीड है इसमें बस। और ये चिपसेट हमने Realme के कुछ फ़ोन्स में भी देखा है, C eleven, C twelve, C fifteen, और उन फ़ोन्स में हमने देखा था कि डे टू डे परफॉर्मेंस तो ठीक ठाक आपको मिल जाता है, लेकिन अगर आप गेमिंग करना चाहते हैं तो ये चिपसेट इतना कुछ खास नहीं है। हमने Realme C eleven का PUBG गेम प्ले टेस्ट किया था, वो आप यहाँ पे आई बटन में अभी देख सकते हैं, और वहाँ पे हमने देखा था कि गेमिंग परफॉर्मेंस इतना कुछ खास नहीं है। हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि सिमिलर परफॉर्मेंस हमें Redmi 9 में भी देखने को मिलेगा, लेकिन अच्छी बात यह है कि हमें चार जी बी का रैम मिल जाता है बेस वेरिएंट में, सिक्सटी फोर जी बी का इंटरनल स्टोरेज के साथ में, और ऑफकोर्स ट्रिपल स्लॉट है तो आप स्टोरेज को एक्सपैंड कर सकते हैं। और MIUI 12 हमें आउट ऑफ द बॉक्स मिल जाता है Redmi 9 में। तो फिर से अगर हम पीछे की तरफ चले तो यहाँ पे आपको एक स्क्वायर कैमरा मॉड्यूल दिखेगा जो पहली नज़र में ट्रिपल या क्वाड कैमरा जैसा आपको नज़र आ सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। डुअल कैमरा सेटअप हमें मिल जाता है, 13 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर हमें मिल जाता है, और सामने की तरफ 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। अब कैमरा परफॉर्मेंस कैसा है ये हमें सिर्फ डिवाइस मिलने के बाद पता चलेगा, तो अगेन सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। आखिर में बैटरी के बारे में बात करें तो 5000 एम एच का बैटरी हमें मिल जाता है दूसरे Redmi phones के तरह ही, और 10 वॉट का चार्जिंग सपोर्ट दिया गया है इस फोन में। Again USB type C port मिल जाता है, बाकी ब्रांड्स माइक्रो यूएसबी दे रहे हैं इस प्राइस पे, तो ये एक अगेन बहुत ही अच्छी बात है। तो Redmi 9 आप खरीद सकते हैं नौ हज़ार रुपये से बेस वेरिएंट के लिए, चार जी बी प्लस चौंसठ जी बी का जो वेरिएंट है, और चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वेरिएंट आपको मिलेगा दस हज़ार रुपये पे।
और ये मिलना शुरू होगा 31 अगस्त से अमेज़ॉन पर, Mi dot com, Mi home stores, जो भी Xiaomi के ऑफिशियल रिटेल पार्टनर्स है वही सब जगह पे आपको मिलेगा ये। और हम Realme के फ़ोन्स के साथ भी इसे कंपेयर करेंगे। देखने में तो अभी काफ़ी अच्छा लग रहा है प्राइस के हिसाब से, लेकिन हम यही बोलना चाहेंगे कि अगर आपका बजट दस हज़ार रुपये है, अगर आप हज़ार रुपये और एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं तो आप Redmi 9 Prime लीजिए, क्योंकि उसमें जो डिस्प्ले है वो फुल एच डी मिल जाता है, परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा बेटर है और कैमरास भी हमें बेटर देखने को मिल जाता है। ओवरऑल एक मच बेटर फ़ोन है Redmi 9 Prime compare to Redmi 9। तो इस वीडियो में बस इतना ही। होपफुली आपको एक आइडिया मिल गया होगा कि Redmi 9 कैसा है। फ़ोन आते ही हम अनबॉक्सिंग, फर्स्ट इंप्रेशंस, रिव्यू सब वीडियोस करेंगे, उसके लिए सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए इस वीडियो को। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।